Good morning दोस्तों, मेरा नाम Sandeep Kumar Reddy from Ingenious Competitive Training Academy. आज मैं आप लोगों को INDIAN ARMY NURSING ASSISTANT का जो प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन पेपर हुआ था 2020 के अंदर, जो कि कटिहार एंड बरहमपुर, जो कि आप जानते हैं अलग-अलग जगह में होता है और कुछ क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, कुछ क्वेश्चंस में कुछ वैरी होता है। उन दोनों का क्वेश्चन पेपर्स हमने इकट्ठा करने की कोशिश की है। और अगर आप लोगों को प्रीवियस ईयर पेपर्स अगर चाहिए आप मुझे कॉल कर सकते हैं और मैथमेटिक्स के जो भी लिखा है उनका हैंड रिटन पेपर आपको दिया जाएगा। ये हर ट्रेड के लिए आपको फ़ायदा रहेगा। अगर आप लोगों को आर्मी सिलेक्शन चाहते हैं, यूट्यूब में ARMY SELECTION IN 6 HOURS करके वीडियो सर्च करिए, आपको आराम से वो वीडियो मिल जाएंगे, जो कि 7 वीडियो होंगे दोस्तों। अगर देखा जाए इनके अंदर ARMY NURSING ASSISTANT का सेक्शन ए में जो कि जनरल नॉलेज है दोस्तों, कुछ टेक्निकल के सवाल हमने इंक्लूड किया क्योंकि हमें पूरा पेपर नहीं मिल पाया है। तो स्टील टाउन जमशेदपुर is in, जो कि आप जानते हैं जमशेदपुर जमशेदजी टाटा, ये स्टील टाउन कहते हैं। और ये कहाँ पर उपस्थित है? झारखंड में। आप देख सकते हो, although many cities in India have steel plant, Jamshedpur in Jharkhand is known as steel city of India. किस सिटी को स्टील सिटी ऑफ इंडिया कहते हैं? जो कि जमशेदपुर दोस्तों। और ये आप देख सकते हैं वहाँ पे टाटा स्टील प्लांट उपस्थित है और झारखंड में आप देख सकते हो। और नेशनल फ्लावर ऑफ इंडिया पूछा गया है, जो कि लोटस है दोस्तों, आपको पता होना ज़रूरी है। और साथ में अगर देखा जाए रोज़ जो है यूएसए का है और इंडिया का लोटस है दोस्तों। और नेशनल बर्ड ऑफ इंडिया जो कि पीकॉक है, इनका जो साइंटिफिक नेम है पैवो क्रिस्टाटस कहते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपसे पीकॉक की जगह आपको दे देगा साइंटिफिक नेम जो कि पैवो क्रिस्टाटस। जिस हिसाब से हमारा टाइगर है, पैंथर या टाइग्रिस है। अगर देखा जाए नाइटिंगेल का क्या नाम है, पैरेट का क्या नाम है, हमिंग बर्ड का क्या नाम है, आप इसको याद रख सकते हैं। ये साइंटिफिक नेम आप याद रख लीजिए। अलग-अलग जो कि हमिंग बर्ड आप जानते हैं पीछे की तरफ भी वो फ्लाई करती है, सबसे छोटा पक्षी है दोस्तों, और वो पीछे की तरफ बैकवर्ड फ्लाइंग करती है। अगला देखिए, Chandragupta Maurya defeated which of the following king, जो कि आप जानते हैं Magadha and ruler of the Punjab, जो कि he began the Mauryan dynasty expanding his empire to the borders of Persia. In 305 he defeated an invasion by Seleucus I Nicator, a Greek contender for control of Alexander's Asian empire, जो कि चंद्रगुप्त मौर्य जो है सेल्यूकस निकेटर को हराया और इसके बाद उसका अपनी खुद की बेटी से शादी भी कर लिया उन्होंने। और बात आता है दोस्तों जो कि बिंदुसार अशोक का पापा है दोस्तों, अशोक जी का, जो कि अशोका कलिंगा वॉर के लिए फेमस है, ये इनकी फादर है बिंदुसारा। अगर पूछा जाए बिंबिसारा जो कि अजातशत्रु का पापा है दोस्तों, बिम्बिसारा। सो यहाँ पे अगर देखा जाए the disease caused by malaria, जो कि आप जानते हैं मस्किटो होता है दोस्तों, प्लास्मोडियम पैरासाइट ये स्प्रेड करता है, ये एनोफिलिस मस्किटो है दोस्तों, मलेरियल वेक्टर है कह सकते हो, जिसकी वजह से मलेरिया हो जाता है। बाकी बैक्टीरिया आप जानते हैं विब्रियो कलरा और टाइफाइड, जो कि इन सब विब्रियो कलरा से कलरा हो जाता है और टाइफाइड जो कि साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरियम से होता है दोस्तों। फ्लाइस आप जानते हैं, common house fly can transmit the pathogens that cause, जो कि टाइफाइड फीवर और यहाँ पे कैलरा भी थोड़ा बहुत इनसे हो सकता है। ह्यूमन बीइंग्स से नहीं होता है दोस्तों, यहाँ पे जो भी पूछा गया मलेरिया जो है ये आप मस्किटो के वजह से ही होता है। इवन डेंगू जो है एडिस एजिप्टी एक मस्किटो है जिसकी वजह से बीमार हो जाते हैं। अगला देखिए दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, Kangto also known as Kangdo Rise is a mountain in the eastern Himalayas of India and is the highest peak in the state of, जो कि आप बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अरुणाचल प्रदेश आप तो जानते ही हैं। कैंगटो उसको क्या कहते हैं, दूसरा नाम कैंगडो राइज कहते हैं। और इनकी जो हाइट है आप देख सकते हैं 7060 मीटर है दोस्तों। एक ऐसा माउंटेन ऑफ ईस्टर्न हिमालयाज है, located in the Indian state of Arunachal Pradesh and it shares its border with the Tibet, जो कि यहाँ पे हाईएस्ट पॉइंट जो कि अरुणाचल है दोस्तों। ये अरुणाचल में आप देख सकते हो इस कांगटो। सो ये माउंटेन जो है आप ईस्टर्न हिमालयाज ऑफ इंडिया आप देख सकते हैं कहाँ पर उपस्थित है, अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप लोगों को सवाल इस तरह के नए नए आ, आ जाएंगे तो कि आपको मार्क्स काट देगा। So Kangto, Kangto also known as Kangdo rise एक माउंटेन है जो कि अरुणाचल में उपस्थित है। इसका हाइट 7060 मीटर है दोस्तों। अगला, what is the Vedic name of river Ravi, जो कि आप जानते हैं अलग-अलग रिवर्स का अलग-अलग वैदिक नेम है दोस्तों। आर्यंस ने ऐसे ऋग्वेद में आप जानते हैं चार वेद हैं जिनके अंदर सप्त सिंधु जो कि सात नदियां हैं नॉर्थ वेस्ट इंडिया में, ये ईस्ट से लेके वेस्ट ट्रैवल करते हैं। और सरस्वती और सताद्रु जिसको सतलज का दूसरा नाम है सताद्रु, विपासा यानी बियास होता है दोस्तों, परोसनी यानी रावी, असिक्नी यानी चीनाब, वितास्ता यानी झीलम एंड सिंधु को इंडस कहते हैं दोस्तों। अब यहाँ पे सवाल था वैदिक नेम ऑफ रावी, जो कि परोसनी या परुषनी लिखा है इसके अंदर, जो कि यही इसका वैदिक रिवर है दोस्तों। बाकी सतलज आप जानते हैं सताद्रु है दोस्तों। और चंद्रभागा जो है महाराष्ट्र अमरावती एक जगह है, वहाँ पे ये रिवर आप देख सकते हो चंद्रभागा। अगला देखिए, ग्रैमी अवार्ड्स ये किनको दिया जाता है? ये म्यूज़िक इंडस्ट्री में ग्रैमी अवार्ड्स को इश्यू किया जाता है।
आप जानते हैं National Academy of Recording Arts and Science और the Latin Academy of Recording Arts and Science. The Grammys as they are commonly known are mean to recognise spectacular work in the music industry. जो कि आप जानते हैं दोस्तों, ये ग्रैमी अवार्ड्स म्यूज़िक के फील्ड में दिया जाता है। दादा साहेब फाल्के अवार्ड जो कि लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड होता है, फिल्म इंडस्ट्री में ऑस्कार भी देख सकते हैं। लिटरेचर में बुकर प्राइज़ होता है दोस्तों, और ज्ञानपीठ अवार्ड भी आप देख सकते हो, अलग-अलग अवार्ड। और स्पोर्ट्स के अंदर various Arjuna and Dronacharya awards देख सकते हैं दोस्तों। Which among the following is an outdoor game, जो कि बाहर खेलने वाली गेम जो कि बेसबॉल है दोस्तों, अमेरिकी का ये नेशनल स्पोर्ट्स है। अगर कैरम्स, चेस और टेबल टेनिस देखा जाए, ये सब इंडोर गेम्स है दोस्तों। Which is not a fibre crop बोला गया है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये पूछा है हर जगह पे, फाइबर क्रॉप नहीं है पूछा है यहाँ पे। आप जानते हैं जो कि कॉटन, हेम्प और जूट, ये तीनों क्या है, फाइबर क्रॉप्स है। पर यहाँ पे पीस जो कि जिनके अंदर फाइबर ज़्यादा होता है, यानी ये फाइबर क्रॉप, फाइब्रस क्रॉप नहीं है। सो जिनके अंदर फाइबर कंटेंट ज़्यादा होता है खाने से, और इसके अंदर कोलेस्ट्रॉल नहीं होता है, और इसके अंदर लो इन फैट और high in fibre, plus they are good source of vegetable protein. इसके अंदर आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटीन इन पीस के अंदर आपको देखने को मिलेगा। अब बात आता है कॉटन, हेम्प और जूट, जो कि ये सब फाइब्रस, आप फाइबर क्रॉप कह सकते हो। मैथमेटिक्स की कुछ क्वेश्चन हमने डालने की कोशिश की है, बाकी हमने ऑलरेडी इससे पहले एक जो कि नर्सिंग असिस्टेंट के अंदर आप प्लेलिस्ट में जाइए, आपको सब कुछ देखने को मिलेगा जो भी पूछा गया है। और यहाँ पे एल इस टू बी दिया गया है, two is to one ratio है दोस्तों, उनका पेरीमीटर दे दिया है जो कि two x is to x अगर है, perimeter two into L plus B है दोस्तों, जिसकी वजह से आराम से two into three x equal to forty eight बनेगा, एक्स इक्वल टू क्या बनेगा, आठ बनेगा, यानी सोलह और आठ जो है लेंथ इंटू ब्रेड्थ है दोस्तों। अगर एरिया पूछा गया रेक्टेंगल का एल इंटू बी, यानी आपको वन ज़ीरो एट आंसर बन गया दोस्तों। अगला देखिए इक्विलेटरल ट्रायंगल में इनका हाइट दिया गया है जो कि हाइट टू रूट थ्री है दोस्तों, और एरिया फाइंड आउट करने के लिए बोला है, जो कि साइड्स आप जानते हैं ए ये ये होता है, तो उसके हिसाब से यहाँ पे पाइथागोरस के हिसाब से अगर देखा जाए A square is equal to X square plus A by two whole square होगा, जिसकी वजह से आपको एक्स वैल्यू आराम से देखने को मिलेगा, एक्स वैल्यू मिल जाएगा। और साथ में आप area of a triangle equilateral triangle root three by four into A square के हिसाब से आपका आंसर फोर रूट थ्री बनेगा, जो कि बहुत आसान है दोस्तों। इस तरह का थोड़ा सा टिपिकल सवाल आपसे पूछा जाएगा, लेकिन आप लोगों को ट्वेल्थ ट्वेल्थ बेसिक पे जा रहे हो तो करना बहुत ही आसान होना चाहिए होना चाहिए। अगला देखिए दोस्तों, ratio of girls and boys दिया गया है थ्री is to to, उनमें क्या हुआ, तीन सौ लड़कियां ज्वाइन हो गया, जिसकी वजह से उनकी रेशियो क्या हो गया, फाइव इस टू टू हो गया, मतलब बराबर जो है टू आप देख सकते हैं, बॉयज़ पहले भी वही थे आज भी वही है, लेकिन गर्ल्स जो है तीन से क्या हो गया, पाँच हो गया, यानी यहाँ का तीन से लेके दो का बढ़ोतरी हुआ। तो तीन से लेके पाँच होने में दो का बढ़ोतरी हुआ, दो कितने के बराबर है, तीन सौ लड़कियों का बराबर है, यानी एक दो जो है, दो अंडे अगर तीन सौ रुपये का आता है तो एक अंडे एक सौ पचास का आता है। यहाँ पे एक जो है एक सौ पचास का स्ट्रेंथ दिखा रहा है, तो अभी स्ट्रेंथ कितना है, तो अभी लड़की जो है पाँच है, फाइव इंटू वन फिफ्टी यानी सात सौ पचास लड़कियाँ हैं और बॉयज़ जो है टू इंटू वन फिफ्टी, तो तीन सौ लड़के हैं। तो ये आंसर है दोस्तों, बहुत आसान है। और सिंपल इंटरेस्ट दो साल का दिया इन्होंने पाँच सौ रुपया दोस्तों, और यहाँ पे देखा गया है अलग-अलग आप देख सकते हो। सिंपल इंटरेस्ट अगर 500 है, सो जो कि सिंपल इंटरेस्ट 10% के हिसाब से दो साल में यहाँ पे आप जानते हैं 20%, अगर कंपाउंड इंटरेस्ट में देखा जाए वो 21% होगा दोस्तों, जो कि आपको five hundred twenty five rupees बनेगा। लेकिन कंपाउंड इंटरेस्ट अगर पूछा है तो 525 आपको आंसर देना है। सो यहाँ पे इस हिसाब से बनेगा, जो 20 का बराबर अगर 500 है, 21 का बराबर आप 525 दोस्तों। बाकी साइन वैल्यूज पुटअप करनी है, फोर साइन स्क्वायर थर्टी और थ्री कॉट स्क्वायर सिक्सटी के हिसाब से अगर देखा जाए आराम से आप minus two tan forty five square, जो कि तो यहाँ पे आराम से वैल्यू जो है शून्य बन जाता है दोस्तों, जो कि ये बहुत ही आसान सवाल है। अगला फिजिक्स में देखिए दोस्तों, फिजिक्स का बहुत ही हार्ड क्वेश्चंस थे जो भी पूछे गए हैं, उनको नज़रअंदाज ना करो। इस बार जो भी नर्सिंग असिस्टेंट और टेक्निकल के जो क्वेश्चन पेपर आ रहे हैं वो काफ़ी मुश्किल आ रहे हैं दोस्तों, इन पे आप नज़रअंदाज ना करो, you have to be strong enough. अगला देखिए दोस्तों, the work done by an object is W, if the force acting on the object is doubled then the work done will be, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। जो भी वर्क डन हो रहा है बाय एन ऑब्जेक्ट is क्या है, डब्ल्यू है दोस्तों। If the force acting on the object is क्या हुआ, डबल्ड हुआ, then the work done will be. वो आप जानते हैं जब कोई भी फोर्स अप्लाई करते हैं तब डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, थोड़ा बहुत बढ़ेगा ना। अगर आप दुगना फोर्स दे रहे हो तो दुगना आपका डिस्प्लेसमेंट भी बढ़ेगा। So work is equal to F into S, उसके हिसाब से आप आराम से two F into two D अगर करेंगे तो वो जो वर्क डन है वो फोर डब्ल्यू के बराबर हो सकता है दोस्तों। आंसर क्या है यहाँ पे, फोर डब्ल्यू है दोस्तों। यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट जो कि capital G newtons K G square per metre square is the right answer दोस्तों। अगला डायमेंशनल फार्मूला ऑफ स्ट्रेन पूछा गया, जो कि बिल्कुल स्ट्रेन का कोई डायमेंशनल फार्मूला है ही नहीं, पर स्ट्रेस का है। तो स्ट्रेस का क्या है, M L minus one T minus two. अब बात आता है the mass of the moon and the earth are the same, जो कि मास है मून का और अर्थ का कैसा होता है, बराबर होता है, पर वेट जो है अलग होता है। मून में अगर वेट अगर छः किलो है तो यहाँ पे आते ही धरती पर वो छत्तीस किलो हो जाता है, छः into multiple six times. So यहाँ पे the moon's gravitation force is determined by the mass and the size of the moon. Since the moon has significantly less mass than the earth, it will not pull objects towards itself at the strength of that earth will. This means that if you went to the moon, you will you would weigh less, even though your mass stays the same. So यहाँ पे क्या, वहाँ पे मून में काफ़ी कम वेट दिखाएगा। साउंड वेव्स किस हिसाब से देख सकते हो, ये लॉन्गिट्यूडनल वेव्स है दोस्तों। अगर ट्रांसवर्स वेव्स एग्जाम्पल देखना है तो आपका लाइट वेव्स है दोस्तों। अगला देखिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नेचर में कौन सा वेव्स है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगला बायोलॉजी में अगर देखा जाए, protein and DNA attain their three dimensional reactive configuration in. So यहाँ पे जो भी पूछा गया है प्रोटीन और डीएनए जो है दे अटेन किस तरह का their three dimensional reactive configuration in contact with किनसे। सो आप देख सकते हो इनका जो आंसर है आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर protein and DNA attain their three dimensional reactive configuration in contact with, जो कि जिस जिससे या लिपिड से या जो भी एंजाइम से, आप मुझे बता सकते हैं यहाँ पे जो भी आंसर है दोस्तों, जिसका बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। I want you guys to comment in this section. Famous angora wool कहाँ से आपको देखने को मिलेगा? ये अंगोरा वूल जो है एक रैबिट से आपको देखने को मिलता है। उस रैबिट का नाम अंगोरा रैबिट है दोस्तों। उसका जो बाल है, फाइबर है, वो downy coat produced by the Angora rabbit. Angora is known for its softness, thin fibers and what knitters refers to a halo, that is puffiness. It is also known for its silky texture. वो कैसा रहता है? एकदम सिल्की टेक्सचर देखने को मिलता है अंगोरा स्वीट। सो इस तरह का बाल और फाइबर से इस तरह का कोट पहनाते हैं। और बात आता है दोस्तों pollen tube was discovered by, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। पॉलन ट्यूब पहले डिस्कवर किया है बैटिस्टा अकिमी, Amici, sorry Amici. So Giovanni Battista Amici is the person जिन्होंने नाइनटीन सेंचुरी में एक model for understanding plant cell behaviour उन्होंने फॉर्मुलेट किया है। सो, वो उसमें क्या है, प्लांट सेल बिहेवियर को अंडरस्टैंड करने के लिए पॉलन ट्यूब यूज़ किया गया था और उनका नाम है अमिकी। अब बात आता है दोस्तों होफमिस्टर, जो कि आप जानते हैं Hofmeister is widely credited with the discovery of alteration of generations as a general principle in plant life, जो कि प्लांट लाइफ के अंदर इन्होंने फॉर्मुलेट किया discover of alteration of generations, home Hofmeister. अब बात आता है केमेरारिस, जो कि रुडोल्फ जाकब केमेरारियस और Kammerer was a German botanist and physician है दोस्तों। ये क्या है? जर्मन बॉटनिस्ट है और फिजिशियन है दोस्तों। How many spinal nerves are there in human body? जो कि आप जानते हैं कुल मिला के इकतीस पेयर, इकतीस पेयर ऑफ स्पाइनल नर्व्स देख सकते हो। वो आप कौन सा एरिया में? स्पाइन के एरिया में। That they are associated with the spinal nerves have both sensory and motor function. इनके अंदर सेंसरी भी देखने को मिलेगा और मोटर फंक्शन भी है। सो कुल मिला के थर्टी वन पेयर्स है दोस्तों। आठ सर्विकल है, बारह थोरासिस है, पाँच लुम्बार है, पाँच सैक्रल है एंड एक कॉसिजील है। सो इसमें क्या है, each pair connects the spinal cord with the specific region of the body. कुल थर्टी वन पेयर्स है दोस्तों। अगला देखिए, the outer covering of human brain, जो कि ब्रेन जो है तीन लेयर से कवर किया रहता है। सबसे पहला आपको देखना ज़रूरी है थ्री लेयर्स में क्या होता है। ये जो मेम्ब्रेन होता है उसको मेनिंजिस कहते हैं। एंड बात आता है दोस्तों द डेलिकेट इनर लेयर, जिसको हम कहते हैं पिया मेटर, जो कि अंदर वाला। मिडिल लेयर को arachnoid, a web like structure filled with the fluid that cushions the brain. The tough layer को कहते हैं ड्यूरामेटर, जो कि सबसे ऊपर रहता है दोस्तों। ये टफ लेयर है, आउटर लेयर है, ड्यूरामेटर है दोस्तों। बाकी pia mater, arachnoid and dura mater, ये अलग-अलग लेयर्स है दोस्तों। आप देख सकते हैं ये अरेक्नॉइड जो है लूजली अराउंड द ब्रेन आप देख सकते हो, जो कि मिडिल लेयर कह सकते हो। Dash is the method of birth control. बच्चे को कंट्रोल करने के लिए अलग-अलग मेथड अपनाया गया है। सो यहाँ पे प्रेगनेंसी को बचाने के मतलब वो करने के लिए there are many different methods. उसमें कंडोम यूज़ करना और आई यू डीज। आई यू डी क्या होता है? इंट्रायूटेराइन डिवाइस, एक डिवाइस होता है, बर्थ कंट्रोल पिल्स होता है और द रिदम मेथड होता है। वैसेक्टमी, ट्यूबेक्टमी आप जानते हैं, ट्यूबल लिगेशन या ट्यूबेक्टमी कहते हैं, वैसेक्टमी। सो ट्यूब जो है लड़कियों के लिए वैसेक्टमी, जेंट्स के लिए यूज़ किया जाता है। अलग-अलग मेथड्स है, लेकिन यहाँ पे I U D is the right answer, यानी यहाँ पे इंट्रायूटेराइन डिवाइस होता है, is a small plastic T shape device होता है, used for birth control. It is inserted into the uterus where it stays to prevent pregnancy. बाकी आप एच टी एफ यानी ह्यूमन ट्यूबल फ्लूइड होता है फर्टिलिटी ह्यूमन स्पर्म के लिए। अब बात आता है जी I F T यानी gamete in fallopian transfer. I V F E T क्या होता है? यहाँ पे vitro fertilization and embryo transfer होता है दोस्तों।
ये अलग अलग है जो कि आपका इसका रेलेवेंस ही नहीं है। So IUD is the right answer for birth control. Cell membrane is made of, जो कि आप जानते हैं फास्फोलिपिड प्रोटीन्स या लिपिड्स कहते हैं इस सेल मेम्ब्रेन जो इट कंसिस्ट ऑफ क्या है, lipid bilayer including cholesterols, a lipid component that sit between phospholipids to maintain their fluidity at various temperatures. The principal components of plasma membrane are lipids. इसको हम कहते हैं फास्फोलिपिड्स एंड कोलेस्ट्रॉल। सो इस तरह का आप देख सकते हैं दोस्तों, जो भी दिया गया आराम से आप पढ़ लीजिए। It's made of glycerol, two fatty acid tails and phosphate linked head groups. ये है दोस्तों, आपको याद रखनी है। अगला, plants which possess seeds but not fruits are called. ऐसा कौन सी प्लांट्स है जो कि सीड्स देखने को मिलेगा पर फ्रूट नहीं, उनको हम कहते हैं जिम्नोस्पर्म। वो ऐसा प्लांट होते हैं जिनके अंदर आप सीड देख सकते हो पर फ्रूट्स नहीं है दोस्तों। जितने भी ग्रेन्स है उसी किस्म का है दोस्तों। एंजियोस्पर्म है जो कि फ्रूट होता है, ग्रेन्स होते हैं, एंजियोस्पर्म्स में आ जाते हैं। सो यहाँ पे सीड्स जैसे कि वेजिटेबल्स है, ट्रीज है, श्रब्स है, ग्रासेस है एंड फ्लावर्स है, ये सब एंजियोस्पर्म है दोस्तों। अब बात आता है pteridophytes. Is a vascular plant जो कि जाइलम एंड फ्लोएम देखने को मिलता है, that disperses spores because pteridophytes produce neither flowers nor seeds. ना फूल देंगे ना सीड्स देंगे। They are sometimes referred as cryptogams. So pteridophytes का दूसरा नाम क्या है, वो है क्रिप्टोगाम्स। अगला देखिए दोस्तों, सो इसका जो मतलब होता है meaning that their means of reproduction is hidden. उनका जो रिप्रोडक्शन है वो क्या है, एकदम छुपा है, हिडन है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे जिम्नोस्पर्म्स का अलग-अलग क्या-क्या एग्जाम्पल्स हैं, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Bryophytes are an informal group consisting of three divisions of non-vascular land plants. उसको हम एम्ब्रियोफाइट्स भी कहते हैं, जो कि लिवरवर्ट्स है, हॉर्नवर्ट्स एंड मोजेस कह सकते हो। अगला देखिए दोस्तों, कॉमन कोल्ड एक किस्म का क्या है, एक एक्यूट डिजीज़ है दोस्तों। बाकी कंजेनिटल एंड क्रॉनिक डिसीज़ क्या होता है अलग-अलग हम डिस्कस करेंगे A B C D option में। लेकिन कॉमन कोल्ड एक राइनो वायरस की वजह से होता है दोस्तों। ये appear suddenly and last for a short amount of time, ये कुछ ही देर के लिए आपको आ जाता है। This is different from chronic diseases.
Which develop gradually and remain for months on end. Some examples include the influenza virus and the common cold. अगला देखिए दोस्तों कंजेनिटल डिजीज जो कि severe congenital anomalies और heart defects, neural tube defects and Down syndrome. Although congenital anomalies may be the result of one or more genetic, infectious, nutritional or environmental factors, it is often difficult to identify the exact causes. जो कि कंजेनिटल होता है, पर एक्यूट में आप जानते हैं जो कि influenza virus and the common cold, ये सब क्या है, एक्यूट डिसीज़ है दोस्तों। पर कंजेनिटल डिसीज़ में आप इस तरह का न्यूट्रिशनल एनवायरमेंटल फैक्टर्स देख सकते हो। अब बात आता है दोस्तों क्रॉनिक डिसीजेस क्या क्या है। क्रॉनिक डिसीजेस वो है जो कि condition for the last one year, वो आपको एक साल तक देखने को मिलेगा या उससे ज़्यादा। ऑनगोइंग मेडिकल अटेंशन और limit activities of daily living और both chronic disease such as heart disease, जो भी कार्डियक रिलेटेड जो भी आप स्टंट लगाते हैं इस तरह का जो होता है वो क्रॉनिक डिसीज है दोस्तों। कैंसर हो जाता है और डायबिटीज़ हो जाता है, सो जो कि आप डेथ हो सकती है और डिसेबिलिटी भी हो सकती है। जेनेटिक डिसीज है दोस्तों, जो कि जेनेटिकल डिसऑर्डर होता है, health problems caused by one और more abnormalities in the genome. It can caused by, it can be caused by a mutation in a single gene. उसको हम कहते हैं सिंगल जीन को मोनोजेनिक, मोनो यानी सिंगल, जेनिक यानी जीन, ठीक है। मल्टीपल जीन्स क्या होता है, पॉलीजेनिक होता है दोस्तों। सो इस तरह का मल्टीपल देख सकते हो आप। सो बाय एक क्रोमोसोमल अबनॉर्मलिटी, जब क्रोमोसोम्स आपको 47 अगर हो गया तो उसको आप डाउन सिंड्रोम कहते हैं दोस्तों। नॉर्मली 23 पेयर्स होते हैं और यहाँ पे 47 अगर हो जाएंगे तो प्रॉब्लम होगा। सो इस तरह का अलग-अलग है जो कि जेनेटिकल डिसऑर्डर होता है। और जॉन्डिस अगर हो जाता है किस पे मैक्सिमम इफेक्ट पड़ता है, वो है लिवर है, जिसकी वजह से आपको जॉन्डिस हो जाता है तो वो बाइल जूस प्रोड्यूस करना पूरा बॉडी फैल जाता है और वो क्या होगा, काफ़ी प्रॉब्लम होगा, येलोइश आपका शरीर हो जाएगा, आंख भी येलो कलर में देख सकते हो। बाकी हार्ट डिजीज़ आप जानते हैं, हार्ट अटैक जो को स्टंट लगाते हैं, बायोमेडिकल इंजीनियरिंग बेस पे वो काम करता है। किडनी जो है पत्थर हो जाते हैं और उन स्टोन्स को हम लोग कहते हैं, इस तरह का किडनी स्टोन्स को यूरोलिथियासिस कहते हैं, नेफ्रोलिथियासिस कहते हैं और रीनाल कैलकुली भी कहते हैं। वो जो इकट्ठा होता है उसको हम कहते हैं कैल्शियम ऑक्सलेट कहते हैं, जो कि किडनी स्टोन जो भी इकट्ठा हुआ कैल्शियम फॉस्फेट और वो, और बाकी मेनिंजाइटिस बीमारी हो जाता है ब्रेन को। अब बात आता है दोस्तों गाउट, जो कि आप जानते हैं when urate, urate crystals accumulate in your joints causing the inflammation and intense pain of a gout attack. जब गाउट हो जाता है इस तरह का आप इन्फ्लेमेशन सूज जाता है आपकी जॉइंट्स पे, जहाँ जहाँ जॉइंट्स है वहाँ पे।
और साथ में यूरिक एसिड क्या होगा, बढ़ जाएगा आपका खून के अंदर। <clears throat> Urea crystals आप जानते हैं, urea production occurs in the liver and is regulated by N acetyl glutamate. Urea is then dissolved into the blood. So इस तरह का कहीं कहीं आपको प्रॉब्लम हो जाता है, किडनी प्रॉब्लम में यूरिया क्रिस्टल्स जम जाता है। सो यहाँ पे जो गाउट पूछा गया है जो कि यूरिक एसिड क्रिस्टल्स आपको देखने को मिलेगा दोस्तों, बस यही आंसर था। अब बात आता है ग्लूकोज क्रिस्टल्स कहाँ पे क्रिस्टलाइजेशन में यहाँ पे देख सकते हो। सो इसका जो आंसर है gout happens due to the accumulation of uric acid crystals in the blood. Universal donor और एक्सेप्टर आप जानते हैं, डोनार यानी ओ जो सबको खून दे सकता है पर अपने लिए नहीं है, और ये भी आप जानते हैं सबसे खून ले, ले सकता है वो यूनिवर्सल रिसिपिएंट है और वो किसी को नहीं दे पाते एक्सेप्ट ए बी को। और बाकी बॉम्बे ब्लड ग्रुप बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, काफ़ी रेयर होता है। इस बॉम्बे ब्लड ग्रुप का दूसरा नाम क्या है, एच एच। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आपसे पूछा जाएगा बॉम्बे ब्लड ग्रुप का दूसरा नाम क्या है, वो है H H. It is a deficient in expressing antigen H. Deficient क्या है, एक्सप्रेसिंग एंटीजन कौन सा, H. So RBC has no antigen H. For instance the A B blood group both antigen A and B are found. उनके अंदर क्या देखने को मिलेगा, एंटीजन ए एंड बी देखने को मिलेगा। A will have A antigen, B will have B antigen. In H H there are no A and B antigens. So आपको, आपसे पूछा जाएगा एच एच के अंदर क्या देखने को नहीं मिलेगा, जैसे कि ए एंड बी एंटीजन्स नहीं मिलेगा। इसको किसने खोज किया है, डॉक्टर वाई एम भेंडे, जो कि इन 1952 इंडिया में ये भेंडे जो है 1952 में इन्होंने बॉम्बे ब्लड ग्रुप की खोज की थी। The common method of reproduction in bacteria जो कि बाइनरी फिजन होता है, फ्यूजन है दोस्तों, F I S S I O N. So इस तरह का बाइनरी फिजन आप देख सकते हो बैक्टीरिया के अंदर। मल्टीपल फिजन आप जानते हैं, आल्गे और प्लास्मोडियम में इस तरह का मल्टीपल फिजन देख सकते हो, जिसमें सेवरल टाइम्स उनके डॉटर ऑफ न्यूक्लियर। और बाकी बडिंग आप जानते हैं हाइड्रा के अंदर आप बडिंग देख सकते हो, इसमें एसेक्सुअल प्रोडक्ट रिप्रोडक्शन है in which individual develops from the generative automatical atomical point of the parent organism, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इस तरह का आप बडिंग कहाँ होता है और मल्टीपल फिजन कहाँ होता है, बाइनरी फिजन कहाँ होता है, ये हर चीज़ ए बी सी डी, मैं पागल हूँ क्या इतनी बढ़िया आप लोगों को दे रहा हूँ। मैं बता रहा हूँ यहाँ पे एक क्वेश्चन पेपर नहीं, आज आप लोगों को चार क्वेश्चन पेपर डिस्कस कर रहा हूँ, समझ लो, क्योंकि इस तरह का ये वीडियो की तरह कोई भी एक्सप्लेन आपको यूट्यूब चैनल के अंदर नहीं मिलेगा। मैं चैलेंज कर सकता हूँ, ऐसे वीडियोस आप लोगों को हर वीडियो आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि मैं जानता हूँ मेहनत क्या होता है। जो बंदा मेहनत करना चाहता है मेरे साथ, आप आराम से सभी वीडियोस देख लो, 240 या 360 रेजोल्यूशन से आपको आराम से आपका फंडा क्लियर हो जाएंगे। अगला देखिए दोस्तों, कंजुगेशन, कंजुगेशन वो चीज़ है, ये overlap of one p orbital with another cross an adjacent sigma bond, इसको हम कंजुगेशन कहते हैं। जो कि यहाँ पे मेन इंपॉर्टेंट हमारे लिए क्या था, जो भी रिप्रोडक्शन है, कॉमन रिप्रोडक्शन जो बैक्टीरिया के अंदर होता है वो बाइनरी फिजन होता है दोस्तों। अगला which of the following is a transparent tissue, जो कि यहाँ पे ऑप्शन में दिया गया था हाइलाइन कार्टिलेज, जो कि largely glycosaminoglycan giving it a shiny glass like और transparent appearance. This type of cartilage gives flexibility and support at the joints. जहाँ जहाँ जॉइंट्स होंगे वहाँ पे एक ऐसा कार्टिलेज आपको देखने को मिलेगा, वहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी है, साथ में सपोर्ट भी दिया जाता है जॉइंट्स को, उसको हम लोग कहते हैं ट्रांसपेरेंट टिश्यू, जो कि हाइलाइन कार्टिलेज है दोस्तों। बाकी fibrous cartilage has many collagen fibers and is found in the intervertebral discs and pubic symphysis, जो कि आप जानते हैं इस तरह का आपको इन्वर्टिब्रल डिस्क यानी आपका कमर से नीचे प्यूबिक सिम्फिसिस में आपको देखने को मिलता है fibrous cartilage. So hyaline cartilage ये क्या है, ये ट्रांसपेरेंट टिश्यू है दोस्तों। टेंडन्स आप जानते हैं जो कि सिमिलर टू लिगामेंट टाइप में, और both are made of collagen. So यहाँ पे लिगामेंट जो होता है वो that connect one bone to another bone, so जो कि लिगामेंट्स है, बोन से बोन कनेक्ट करता है लिगामेंट, और टेंडन जो है मसल टू बोन कनेक्ट करता है, जो आपको पता होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। सो यही फ़र्क होता है लिगामेंट और टेंडन का, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Tendon connects between tendon muscle and bone, muscle और बोन, टी एम बी ऐसा कर लो, और ligament connect L B B, so ligament bone to bone, tendon T M B, इस तरह का आप याद रख लो, थोड़ा सा फ़ायदा होगा। अब बात आता है फादर ऑफ बायोलॉजी किसको कहते हैं, अरिस्टोटल, जो कि फादर ऑफ बायोलॉजी कहते हैं। और fascination is what led to the birth of new science known as biology. So इसका काफ़ी फैसिनेशन था बायोलॉजी के प्रति, और अरिस्टोटल को हम लोग फादर ऑफ बायोलॉजी कहते हैं। बाकी न्यूटन आप जानते हैं, सर आइजैक न्यूटन, जिन्होंने लॉ ऑफ न्यूटन्स तीन लॉ उन्होंने फॉर्मुलेट किया है। बेर्जुलियस जो कि स्वीडिश केमिस्ट है दोस्तों, ये सिलिकॉन और थोरियम को इनने खोज किया है। अरिस्टोटल जो कि इसका फादर ऑफ बायोलॉजी आंसर है दोस्तों। प्लेटो एक एथेनियन फिलोसोफर है, classical period in ancient Greece, founder of Platonist school of thought and academy. इस तरह का आप देख सकते हो, अलग-अलग साइंटिस्ट का भी अलग-अलग आपसे अगला एग्जाम में पूछा जाएगा कि ये कौन है वो कौन है, तो आप लोगों को A B C D options भी पता होना ज़रूरी है। अब बात आता है Deacon's process is used for the manufacturing of, जो डिकॉन्स प्रोसेस है वो इसीलिए यूज़ किया जाता है क्लोरीन को मैन्युफैक्चर करने के लिए। ये एक ऐसा प्रोसेस है, इसमें क्या होता है, मैन्युफैक्चर ऑफ अल्कलीज और the initial product was sodium carbonate. सबसे पहले सोडियम कार्बोनेट होता है by the LeBlanc process. In this process hydrogen chloride is oxidised by oxygen over a copper chloride catalyst resulting the production of chlorine. So इससे क्या होगा, क्या मैन्युफैक्चर कर रहा है, जो कि क्लोरीन है दोस्तों। किसके इस्तेमाल से, हाइड्रोक्लोराइड से और ऑक्सीडाइज्ड बाय ऑक्सीजन ओवर एक कौन सा plate, copper chloride catalyst plate के ऊपर। सो इस तरह का क्लोरीन आपको फॉर्मेशन होगा। कौन सा मेथड है जो कि आपको पता होना चाहिए, डेकॉन्स प्रोसेस। सो क्लोरीन को इस तरह का कौन सा प्रोसेस है, डेकॉन। ये भी आपसे पूछा जाएगा अगले एग्जाम में। Which is one of the following properties of an element is not variable, जो कि यहाँ पे आप जानते हैं atomic weight is specific for a particular element and doesn't change under any circumstances. यहाँ अगर दिया गया है which of one of the following properties is of an element is not variable, जो कि यहाँ पे एटॉमिक वेट के हिसाब से ये एकदम एटॉमिक वेट is specific होता है for a particular element and doesn't change under any circumstances, वो चेंज नहीं होता। अगर वो एटॉमिक मास दिया है, अगर वेट नहीं दिया है तो आप आराम से एटॉमिक मास को टिक कर सकते हैं, पर यहाँ पर एटॉमिक वेट दिया तो आंसर आपका एटॉमिक वेट बनेगा दोस्तों। अगला, the atomic theory was put forward by, जो कि आप जानते हैं जॉन डाल्टन है। इन्होंने सबसे पहला modern description of it as a fundamental building block chemical structure ने इन्होंने दिया था। और बाकी डेमोक्रिटस ग्रीक फिलोसोफर है दोस्तों, ही developed the concept of atom, Greek for indivisible, जिसका आटम का मतलब होता है इंडिविजिबल, ठीक है, ये ग्रीक वर्ड है दोस्तों। सो ये कह रहा है कि डेमोक्रिटस आटम को इनमें खोज किया है इसने, एटॉमिक थ्योरी जो कि जॉन डाल्टन है दोस्तों, और न्यूटन जो कि formulation of laws of universal gravitation का, और एंटोनी लावोइजर जो कि आप जानते हैं ऑक्सीजन को खोज करने वाला, कार्बन साथ साथ नाइट्रोजन और सिलिकॉन को एंटोनी लावोइजर है दोस्तों, इन्होंने खोज की थी। अब बात आता है कौन सा experiment responsible for finding out the charge on an electron, जो कि 1906 के अंदर रॉबर्ट मिल्कमैन, क्या किया इन्होंने, value of the charge on the electron in his famous oil drop experiment. एक एक्सपेरिमेंट किया उन्होंने, उस एक्सपेरिमेंट का नाम है ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट। सो उसको हम कहते हैं मिल्कमैन्स ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट। किस लिए उसने किया है, ही आइडेंटिफाइड, उसने डिस्कवर किया है वो क्या है, जो कि For the finding of the charge on electron. So यहाँ पे चार्ज फाइंड आउट किया इलेक्ट्रॉन के ऊपर। बाकी रूथरफोर्ड अल्फा रे स्कैटरिंग आप जानते हैं, जो कि डिस्कवरी ऑफ एटॉमिक न्यूक्लियस के लिए वो खोज किया है इन्होंने, अल्फा रे स्कैटरिंग। अब बात आता है, यहाँ पे देख सकते हो alpha particles emitted from a radioactive source bounced back to the source when passed through a gold foil. This is possible only if positively charged heavy particles, जिसको हम न्यूक्लियस कहते हैं, is present at the center. Hence the experiment led to the discovery of atomic nucleus. अगला कैथोड रे ट्यूब, जो कि डिस्चार्ज ट्यूब एक्सपेरिमेंट है, क्रूक्स ट्यूब कहते हैं। Crookes Hittorf tube is an early experiment electrical discharge tube with partial vacuum invented by English physicist William Crookes and others, in which cathode rays streams of electrons were discovered. यहाँ पे एक्सरेस यूज़ करने वाला जो रॉन्टजन भी, इन्होंने क्रूक्स ट्यूब का इस्तेमाल किया गया है 1895 में। सो यहाँ पे इस तरह देख सकते हैं। Chloroform on reaction with acetone gives, जो कि क्लोरोफॉर्म आप जानते हैं रिएक्शन हो जाता है एसीटोन के साथ, तब आपको क्या फॉर्म होगा, तब आपको फॉर्म होगा ट्राइक्लोरो टू मिथाइल प्रोपेन, या जिसमें देख सकते हो उसको हम क्लोरिटोन कहते हैं। ये हम लोग क्लोरिटोन को किस हिसाब से यूज़ किया जाएगा, एक सेडेटिव ड्रग के तहत या प्रिजर्वेटिव के तहत या हिप्नोटिक ड्रग होता है, एनेस्थेटिक, ये चारों आप यूज़ कर सकते हो। जब रिएक्शन होने के बाद एसीटोन के बाद क्या बनेगा, क्लोरिटोन बनेगा, जो कि आप जानते हैं। बाकी एनाल्जेसिक वो चीज़ है जो कि सब्सटेंस that reduces pen, एक पैरासीटामोल हम लोग लेते हैं ना, वो एक किस्म का एनाल्जेसिक है जो कि आपको पेन को कम कर देता है, वो एनाल्जेसिक एंड एंटीपायरेटिक कह सकते हो। अब बात आता है हिप्नोटिक वाली, जो कि यहाँ पे क्लोरिटोन, ठीक है। अब बात आता है इंसेक्टिसाइड, जो कि इंसेक्ट्स को किल करने के लिए, जिसके अंदर आप जो कि इंसेक्ट एग्स या larva respectively, insecticides are used in agriculture, medicine industry and by consumers. बाकी आइसोसाइनाइड आप जानते हैं, methyl isocyanide, M I C, Bhopal gas tragedy के बारे में। Which are the following can not be prepared by Kolbe's electrolyte, जो कि आप जानते हैं कोल्ब्स इलेक्ट्रोलाइट की वजह से क्या हम लोग प्रिपेयर नहीं कर सकते हैं, जो कि मीथेन है दोस्तों। बाकी एसिटिलीन आप जानते हैं वेल्डिंग और कटिंग में यूज़ किया जाता है। ये अल्कीन्स और अल्काइन्स आपको पता होना ज़रूरी है। अल्केन का फार्मूला क्या है, आल वाई का क्या फार्मूला है, अल्कीन का फार्मूला क्या। अल्केन अगर आ गया टू एन प्लस टू, जो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है दोस्तों। अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन क्या है, जो कि इनके अंदर दो होते हैं, अल्कीन्स और alkynes. C N H two N alkene है दोस्तों, alkyne Y N E C N H two N minus two is the formula. So ये सैचुरेटेड एंड हाइड्रो सैचुरेटेड का भी एक अलग सवाल बन सकता है। अगला, in Kjeldahl's method copper sulphate act as, जो कि आप जानते हैं ये कैटलिक एजेंट की तरह ये copper sulphate C U S O four आपको काम आता है। बाकी रिड्यूसिंग एजेंट्स क्या क्या है यहाँ पे देख सकते हो, लिथियम हाइड्राइड ये सब आप कैल्शियम हाइड्राइड ये सब देख सकते हो, ये रिड्यूसिंग एजेंट्स। लेकिन इस केल्डल्स मेथड में कॉपर सल्फेट एक कैटलिक एजेंट की तरह काम करता है। बाकी H two O two hydrogen peroxide होता है जो कि आपका वोन्ड्स वगैरह में कहीं भी लग जाता है तो वहाँ पे ये भाग निक-, मतलब भाप निकालता है। सो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है दोस्तों हाइड्रोजन पेरोक्साइड। बाकी आप देख सकते हो जो कि दिया गया है copper sulphate act as a catalytic, catalytic agent है दोस्तों। Contact lenses are made of, जो कि हमारे कॉन्टैक्ट लेंसेज आप जानते हैं ये हम लोग plastic material that is able to mix with the water in your eye. Hydrogel, silicone hydrogel, ये जो भी दिया गया है ये कॉन्टैक्ट लेंस जो है ये हाइड्रोजेल से या सिलिकॉन हाइड्रोजेल से बन, बनता है और या हाइपरजेल से। बाकी आप जानते हैं लुसाइट जो है अलग-अलग जगह transparent thermoplastic often used in sheet form as a light weight और shatter resistant alternative to glass. Glass के बदले में इसको यूज़ किया जाता है लूसाइट को। टेफ्लॉन जो कि कोटिंग करते हैं नॉन स्टिक पैंट्स के। पॉलीस्टेरिन जो कि सिंथेटिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन पॉलीमर है दोस्तों, made from the monomer known as styrene से पॉलीस्टेरिन आ जाता है। So that can be solid और foamed. General purpose of polystyrene is clear, hard and rather brittle. So used in food packaging and laboratory ware. ये फूड पैकिंग इंडस्ट्री में पॉलीस्टेरिन को इस्तेमाल किया जाता है और लैबोरेटरी वेयर में भी। इस तरह का हर चीज़ आपको पता होना ज़रूरी है। अगर ये सवाल धीरे-धीरे से आप इस क्वेश्चन पेपर को एक दो बार आप देख लीजिए, आपका फंडे क्लियर हो जाएंगे। मैं चाहता हूं कि आप लोग जितना ज़्यादा क्वेश्चन पेपर देख सकते हो उतना ज़्यादा देख लो, क्योंकि स्टैंडर्ड ऑफ पेपर दिन भर दिन नर्सिंग असिस्टेंट का बढ़ते ही जा रहा है। सो आप लोग नज़रअंदाज ना करो, जो भी अपलोड किया जा रहा है हर चीज़ लर्निंग करने की कोशिश करिए। हाँ, साथ-साथ प्रीवियस ईयर की जितने भी क्वेश्चन पेपर्स आपको जहाँ से भी मिल सकता है, आपने आपके पास अगर है, आप मुझे देने की कोशिश करिए ताकि मैं अच्छी तरह से आप लोगों को बता सकूँ, अपलोड कर सकूँ। The number of mole जो कि एक मोल बराबर होता है six point zero two three into ten to power of twenty three molecules in forty eight gram helium are.
जो कि एक फार्मूला बेस्ड अगर करते हो तो ये आपको आंसर मिलेगा बारह। वो कैसे बनेगा आप आराम से देख सकते हो। इस तरह के number of moles for helium कितना है 48 ग्राम्स में, जो कि आपका आंसर बनेगा 12 है दोस्तों। ये यू हैव टू कैलकुलेट. बाकी आप मोल्स जो कि अमाउंट ऑफ सब्सटेंस का मेजर करने का क्या यूनिट है, मोल्स है दोस्तों। और कार्बन डाइऑक्साइड का एक मोल, और बाद में देखा जाए ओजोन का भी एक है, और साथ में हाइड्रोजन का चार है, सल्फर डाइऑक्साइड के यहाँ पे एक है। तो आप देख सकते हो कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड और ओजोन का सबका एक ही है दोस्तों, पर यहाँ पे चार जो कि हाइड्रोजन में देख सकते हो। सो ये आपका फ़र्क पता होना ज़रूरी है, कभी भी आपसे इस तरह का मोल्स रिलेटेड सवाल पूछा जाएगा। हीलियम में कितना है, यहाँ पे बारह है दोस्तों। अगला, which of the following material is suitable for water purification, जो कि पानी का प्यूरिफिकेशन के लिए आप जियोलाइट्स को इस्तेमाल किया जाता है, इसको हम सोडियम जियोलाइट कहते हैं, एन ए टू जेड ई, जो कि जियोलाइट प्रोसेस होता है, जिसी को हम लोग वाटर सॉफ्टनिंग भी कहते हैं। जब हार्ड वाटर को हम लोग उसमें डालेंगे उस जियोलाइट प्रोसेस में, आराम से वो क्या फिल्टर कर देगा अपना जो सोडियम जियोलाइट है। अब बात आता है एस्बेस्टस, जो कि फायर फाइटिंग प्रॉक्सिमिटी सूट होता है, जो कि फायर फाइटिंग पर्सनल पहनते हैं, वो एस्बेस्टस मटेरियल से बनाया जाता है। एक एस्बेस्टस फैब्रिक होता है जिसकी वजह से वो आग जल्दी नहीं पकड़ता है। और सिलिकॉन जो कि आप जानते हैं एक डेस-, डेसिकेंट, जो कि इसको कहते हैं drying agent, that manufacturers often place in little packets to keep moisture from the damaging certain food and commercial products. जो कि आप जानते हैं कोई भी शू हो गया, जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स हो गया, उनके अंदर आप थोड़ा सिलिकॉन जेल पैकेट्स देख सकते हो, उससे क्या होगा वहाँ पे पूरा मॉइस्चर को एकदम ख़त्म कर देगा। क्वार्ट्ज जो कि आप जानते हैं glass making, abrasive, foundry sand, जो कि क्वार्ट्ज को यहाँ इस तरह का जगह पे यूज़ किया जाता है। Hydrogen directly combines with by losing, gaining और शेयरिंग इलेक्ट्रॉन, बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। हाइड्रोजन किससे, कैल्शियम से जब कंबाइन हो जाएगा डायरेक्टली, तब कैल्शियम हाइड्रो-, हाइड्रोजन देखने को मिलेगा। सो आपको पता होना ज़रूरी है हाइड्रोजन किससे डायरेक्टली कंबाइन हो जाता है, उस वो है कैल्शियम से। और ये कैसे, बाय लॉजिंग, गेनिंग और शेयरिंग, ये तीनों रखिए याद। लॉजिंग से लॉस हो जाता है, गेन भी होता है और शेयर भी करता है। ये गुण आप देखने को मिलेगा। ये हाइड्रोजन इस तरह से वहाँ पे रिएक्शन हो जाता है, वो फॉर्म हो जाता है कैल्शियम हाइड्रो हाइड्रोजन, कैल्शियम हाइड्राइड, जो कि देख लीजिएगा सी ए एच टू। सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अगला, which of the following substance is a bad conductor of electricity but a good conductor of heat. बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ऐसे कौन सा जो है substance bad conductor of electricity है पर गुड कंडक्टर ऑफ हीट है, जो कि माइका आप जानते हैं ये बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है पर गुड कंडक्टर ऑफ हीट है दोस्तों। कौन सा है? Mica. It's a good thermal conductivity due to phonons but doesn't have the sufficient free electrons, good conductor of electricity. यहाँ पे फोटॉन्स होता है दोस्तों। अब यहाँ पे साल्ट भी एक किस्म का आप देख सकते हो, यही माइका के जिस हिसाब से ये बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी और गुड कंडक्टर ऑफ हीट है, ठीक उसी तरह नमक भी है दोस्तों। सो यहाँ पे जो भी दिया गया है आप देख लीजिएगा, जो कि यहाँ पे mica is the right answer दोस्तों, जो कि बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी और good conductor of heat. A proton is about 1840 meters heavier than an electron. When it is accelerated by the potential difference of 1 kilowatt, its kinetic energy will be. So यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी पूछा गया है, जो कि आप जानते हैं पोटेंशियल एनर्जी, पोटेंशियल डिफरेंस यानी वोल्ट होता है 1 किलो वोल्ट, यहाँ पे 10 क्यूब वोल्ट है दोस्तों, जो कि 1 किलो यानी 10 क्यूब वोल्ट का बराबर होता है। और काइनेटिक एनर्जी जो कि आप जानते हैं क्यू वी होता है, यहाँ आपको चार्ज भी दे दिया और पोटेंशियल डिफरेंस भी दे दिया, दोनों आप प्रोडक्ट करने से आपका आंसर 1 के ई वी आएगा। तो यहाँ पे kinetic energy is equal to easily आपका आंसर 1 के ई वी आपका आंसर बन सकता है, जो कि सही उत्तर है दोस्तों। अब बात आता है to which of the following the Dalton's law of partial pressure, जो कि आप जानते हैं partial pressure applica-, applicable to non reacting gases, जो कि यहाँ पे N H three and hydrochloric acid ये सब जो है रिएक्टिंग गैसेस है दोस्तों। बाकी आप देख सकते हो नाइट्रोजन, हाइड्रोजन और हीलियम एंड ऑक्सीजन, ये सब क्या है, ये सब जो है नॉन रिएक्टिंग गैसेस हो दोस्तों। ये डाल्टन्स जो लॉ है ये पार्शियल प्रेशर का, ये सिर्फ नॉन रिएक्टिंग गैसेस को अप्लीकेबल करता है। बाकी N H three and H C L जो है रिएक्टिंग गैसेस के साथ यहाँ पे देख सकते हो। The combination of element और compound with oxygen is called, जो कि जो भी कॉम्बिनेशन ऑफ एलिमेंट है और कंपाउंड विद ऑक्सीजन, जिसको हम कहते हैं ऑक्सीडेशन और ऑक्साइड्स कहते हैं दोस्तों, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इस तरह का कॉम्बिनेशन एलिमेंट और कंपाउंड विद ऑक्सीजन, किसके साथ, ऑक्सीजन के साथ, जिसको हम ऑक्साइड्स कहते हैं या ऑक्सीडेशन कहते हैं। बाकी आप कंबशन आप जानते हैं one type of burning of wood एक कंबशन प्रोसेस है। बाकी एडिशन रिएक्शन अलग चीज़ है कॉम्बिनेशन रिएक्शन भी अलग है। सर यहाँ पे कंपाउंड विद द ऑक्सीजन पूछा है तो कि ऑक्साइड से दोस्तों, यानी oxidation is the right answer. So ये मैंने मैक्सिमम आप लोगों को डिस्कस करने की कोशिश की है दोस्तों। ये 45 मिनट्स आप लोगों के लिए शायद कहीं ना कहीं आप लोगों को फ़ायदा होगा। मुझे नहीं लगता है कि इंडियन इंडिया के अंदर इससे बढ़िया आप लोगों को कोई बताया हो। अगर बताया हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा इस पेपर का। थैंक यू दोस्तों, have a good day, have a great life. अगर आप लोगों को सिलेक्शन सही में पाना चाहते हो आप हमें कॉल कर सकते हैं। जितने भी पेपर डिस्कस किया गया है प्रीवियस ईयर सब आपको हमें बाय पोस्ट भेजा जाएगा। थैंक यू दोस्तों, have a good day, have a great life.